हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel the focus trader में। I hope कि आप काफ़ी अच्छे होंगे। तो let's see guys, यहाँ पे समझते हैं सिल्वर के फ्यूचर के बारे में एंड गोल्ड के फ्यूचर के बारे में समझते हैं। और गाइस यहाँ पे समझेंगे साथ में कि आने वाले सेशंस के अंदर, आने वाले अब अपकमिंग दिनों के अंदर सिल्वर में एंड गोल्ड में क्या-क्या प्राइस के अंदर मूवमेंट हो सकते हैं और हमें ख़रीदारी करनी है तो किस एक लेवल से करनी चाहिए या आपको ख़रीदारी के लिए थोड़ा वेट करना चाहिए, वो सब चीज़ें मैं आपको टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर समझाने वाला हूँ। और आने वाले सेशंस यानी कि आने वाले अपकमिंग दिनों के अंदर, वीक्स के अंदर, यानी कि मैं यहाँ तक कि बोलूँ कि आने वाले यानी कि यहाँ पे सेशंस के अंदर आपको कितना उछाल देखने को मिल सकता है गोल्ड में एंड सिल्वर में। तो let's see. तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे डिस्क्लेमर दे दूँ, ये video only for educational purpose के तौर पर जारी। मैं यहाँ पर आपको किसी प्रकार का बाई एंड सेल के बारे में रिकमेंड ना तो कभी करता हूँ और ना ही कभी करूँगा फ्यूचर में। आपके प्रॉफिट एंड लॉस की इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। गाइस यहाँ पे अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन को दबा लेना ताकि आपके पास टाइम से नोटिफिकेशन एंड अलर्ट मैसेज पहुँच सके। तो यहाँ पे गाइस समझते हैं सिल्वर के बारे में सबसे पहले। तो ये जो आपके सामने जो चार्ट लगा हुआ है गाइस, ये वनडे का चार्ट है और वनडे के चार्ट के ऊपर देखिए, वनडे के चार्ट के ऊपर आपको यहाँ पे फैब्रिक टूल मैंने लगा के दिखाया है और यहाँ पे इसका लो एंड हाई मैंने यहाँ पे मार्क किया है। देखिए गाइस, यहाँ पे लोअर चैनल का लो एंड हाई ये मैंने मार्क किया है और इसके मार्क के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे फैब्रिक टूल लगाया है, जिससे आपको यहाँ पे परसेंटेज पता लगेंगे कि कहाँ पे कितना रिट्रेसमेंट बना है, कहाँ पे क्या एंट्री हो सकती है। यानी कि यहाँ पे हम परसेंटेज से निकाल सकते हैं पचास परसेंट पे कितना रिट्रेसमेंट है, साठ परसेंट पे क्या रिट्रेसमेंट है और तीस परसेंट पे आने के बाद में कितना रिट्रेसमेंट होने वाला है। तो स्ट्रक्चर को देख के आप यहाँ पे समझ सकते हैं। देखिए ये स्ट्रक्चर मैंने आपको पहले भी आपको कई बार दिखाया है कि यहाँ पे जो हेड एंड शोल्डर जो पैटर्न बना हुआ है और उसके बाद में जो यहाँ पे डाउनफॉल हुआ है, कंसोलिडेट हुआ है, उसके बाद में यहाँ पे जिसका ब्रेकआउट हुआ है और धीरे धीरे जो प्राइस के अंदर यानी कि जो प्राइस सिल्वर के जो राइजिंग कर रहे हैं, अगर ये आप यहाँ पे देख सकते हैं सिल्वर के प्राइस राइजिंग कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पे बिल्कुल आप यहाँ पे इस चीज़ को समझ सकते हैं कि सिल्वर में डिप आ रहा है और बाइंग हो रही है, डिप आ रहा है, बाइंग हो रही है। देखिए यहाँ पे डिप आया, बाइंग हुई, फिर डिप आया, फिर बाइंग हुई। अब यहाँ पे एक चैनल के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको प्राइस के अंदर थोड़ा सस्टेनेबल करता हुआ नजर आएगा यहाँ पे। तो अब यहाँ पे उस चीज़ को हम समझेंगे कि अब यहाँ पे क्या करना चाहिए। जो फ्रेश इन्वेस्टर हैं यानी कि जो फ्रेश बाइंग करने के बारे में प्लान कर रहे हैं या फिर जिन्होंने बाइंग किया हुआ है समथिंग अराउंड, जिन्होंने यहाँ से बाइंग किया हुआ है तिरानवे हज़ार दो सौ के आसपास से बाइंग किया हुआ है, उनको क्या करना चाहिए यहाँ पे। यानी कि यहाँ पे बहुत समझदारी से काम करना होगा अब आपको, क्योंकि यहाँ पे अगर देखा जाए वनडे के चार्ट के ऊपर देखिए मैं आपको बहुत ही डिटेल में समझाना चाहूँगा। अगर आप यहाँ पे वनडे के चार्ट के ऊपर देखोगे तो यहाँ पे क्या बना हुआ है, एक इवनिंग स्टार बनाया गाइस यहाँ पे, यानी कि टॉप पे क्या बनाया है, इवनिंग स्टार बनाया है। और इवनिंग स्टार अब यहाँ पे क्या होने वाला है, अब यहाँ पे साइडवेज में होने वाला है सिल्वर कुछ टाइम के लिए। यानी कि यहाँ पे सिंपल सी एक लॉजिक वाली बात है। अब यहाँ पे जो इवनिंग स्टार ये बना है ना, यहाँ पे इस सिल्वर को साइडवेज कर देगा कुछ समय के लिए, यानी कि कुछ दिनों के लिए साइडवेज कर सकता है, यानी कि प्राइस के अंदर कुछ थोड़ा फॉल करके दिखाएगा, फिर उसके बाद में यहाँ पे कुछ अप साइड में ले जाएगा, ताकि यहाँ पे ट्रैप कर सके दोनों तरफ से। यानी कि यहाँ पे अगर आप देखोगे सिंपल सा, तो यहाँ पे ये जो इवनिंग स्टार का जो यहाँ पे इम्पैक्ट है, यहाँ पे इम्पैक्ट जो पड़ेगा ना, वो यहाँ पे आपको बोथ साइड के अब यहाँ मौके देगा दोनों तरफ से। यानी कि अगर आप लॉन्ग टाइम में हैं, अगर आप यहाँ पे लॉन्ग टाइम के लिए आपने अगर यहाँ पे बाइंग किया है सिल्वर में, तो it's a looking good, आपको यहाँ पे कोई परेशानी वाली बात नहीं है। आपने अगर यहाँ पे लॉन्ग टाइम के लिए, अगर हाँ जिसने शॉर्ट टर्म के लिए किया है, यानी कि कोई यहाँ पे समझो कि अगर वीकली के अकॉर्डिंग किसी ने किया है यहाँ पे, तो उसको यहाँ पे थोड़ा ट्रैप होने को दिख सकता है लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे। क्योंकि अगर मैं यहाँ पे इस कॉन्ट्रैक्ट की जो बात करूँ, दिसंबर मंथ का कॉन्ट्रैक्ट है, और दिसंबर मंथ में कितना टाइम है अभी, यानी कि अभी अगर देखा जाए तो अक्टूबर और नवंबर एंड उसके बाद में क्या होगा फिर यहाँ पे सितंबर, तो यहाँ पे अभी काफ़ी टाइम है कॉन्ट्रैक्ट की एक्सपायरी में भी। तो जो लॉन्ग टाइम वाले हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा है यहाँ पे बाइंग के लिए अगर उन्होंने प्लान किया है। अब यहाँ पे हम जो समझ रहे हैं, यानी कि अगर आप यहाँ पे देखोगे गाइस, तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे क्या है, साठ परसेंट डिटैचमेंट एंड उसके बाद में यहाँ पे क्या है पचास परसेंट, यानी कि यहाँ पे साठ परसेंट और यहाँ पे पचास परसेंट। तो यहाँ पे क्या हुआ था, साठ परसेंट से यहाँ पे साठ, पचास परसेंट के रिट्रेसमेंट के आसपास पहुंचा, यहाँ से पुल बैक हुआ अप साइड में, और यहाँ से सेलर्स ने काफ़ी ज़्यादा पोजीशंस यहाँ पे अपनी क्रिएट की हैं, यानी कि सेलर्स यहाँ पे अप साइड में एक्टिवेट हुआ है अप साइड के अंदर। तो यहाँ पे सिंपल सी जो चीज़ें हैं ना, वो आपको बहुत आसानी से यहाँ पे समझनी होंगी, क्योंकि अगर यहाँ पे फ्रेश बाइंग, अगर आपने यहाँ पे ऊपर साइड में क्या है, यानी कि अगर आपने तिरानवे हज़ार दो सौ के ऊपर यहाँ पे बाइंग किया है, तो यहाँ पे आपको किस तरह से अब बच के रहना चाहिए। देखिए मैं सीधा बोलूँगा आपको, आपको यहाँ पे अब किस तरह से बच के चलना चाहिए सिल्वर से। जो फ्रेश बाइंग वाले हैं, फ्रेश बाइंग वालों को तो यहाँ पे वेट करना चाहिए, काफ़ी अच्छा आपको बाइंग जोन दिखाई दे सकता है। और मैं तो ये कहूँगा कि यहाँ पे रिटेस्ट आ रहा है ना, तो एक पर्टिकुलर जोन से आप यहाँ पे बाइंग के बारे में सोच सकते हैं। वो क्या जोन होगा आप समझते हैं यहाँ पे फोर आवर्स के चार्ट के ऊपर फटाफट से। तो फोर आवर्स के चार्ट पे अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे कुछ एक सपोर्ट एक रेजिस्टेंस है, उनको यहाँ पे समझेंगे कि क्या क्या यहाँ पे रेजिस्टेंस बने हुए हैं।
देखिए, मैं सबसे पहले यहाँ पे सपोर्ट की बात करूँगा और एक चैनल की बात करूँगा यहाँ पे। देखिए प्राइस अभी क्या कर रहा है, अभी डोमिनेट कर रहा है और राइजिंग भी कर रहा है। मैं यहाँ पे राइजिंग ही बोलूँगा इस पर, क्योंकि यहाँ पे अगर देखें, यहाँ पे अगर यहाँ पे इस ट्रेड लाइन के पास में यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, अप साइड से रिजेक्शन आगे सपोर्ट ले रहा है ना, तो यहाँ पे क्या रहा है, बाइंग बन रही है। लेकिन अब की बार क्या हुआ है यहाँ पे गाइस, अब की बार रिजेक्शन पहले ही आ चुका था यहाँ पे, यानी कि ट्रेड लाइन के यहाँ पे हमने क्या समझा था, यानी कि छियानवे हज़ार दो सौ तक का यहाँ पे अप साइड में टारगेट नजर आने चाहिए थे। यानी कि यहाँ पे जो हमारा जो टारगेट था छियानवे हज़ार का टारगेट था, यहाँ पे क्या हुआ, एक स्पाइक दिया, स्पाइक के साथ में कैंडल क्लोजिंग करी, इवनिंग स्टार बनाया, देन फिर डाउन साइड में। अब यहाँ पे ये जो सिम्टम है ना, साइडवेज के सिम्टम है पूरे। अब यहाँ पे समझते हैं कि सपोर्ट क्या बना हुआ है। देखिए गाइस, यहाँ पे सबसे पहले सपोर्ट बना हुआ है, यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे फर्स्ट सपोर्ट क्या है, बानवे हज़ार पाँच सौ बीस। नोट कीजिएगा इस चीज़ को, बानवे हज़ार पाँच सौ बीस यानी कि nine two five two zero. Second support हमारे के लिए यहाँ पे क्या होगा, यानी कि सीधा सीधा मैं यहाँ पे बताऊँ को बानवे हज़ार, यानी कि nine two zero zero zero, बानवे हज़ार का सपोर्ट है। अगर इस सपोर्ट के नीचे निकलता है सिल्वर, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, अगर इस सपोर्ट के नीचे निकलता है सिल्वर तो फिर आपको डाउन साइड में क्या टारगेट नजर आएंगे, यानी कि फिर सपोर्ट क्या मिलेगा यहाँ पे नब्बे हज़ार एक सौ साठ। फिर यहाँ पे क्या होगा, नब्बे हज़ार एक सौ साठ का सपोर्ट मिलेगा। और यहाँ पे अगर देखा जाए ना तो यहाँ पे क्या होगा, इस सपोर्ट के टूटने से फिर क्या है कि नीचे ट्रेड लाइन भी है और ट्रेड लाइन का यहाँ पे सपोर्ट टूटा ना तो फिर देन नीचे आ जाएगा। नीचे आने का मतलब क्या है, फिर आपको सिल्वर में जो डाउन साइड के जो मूवमेंट नजर आएंगे नब्बे हज़ार दो सौ। तो यहाँ पे मैं जो आपको समझाना चाह रहा हूँ ना, ये समझाना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे आप अगर करेक्शन होता है सिल्वर के अंदर तो आप यहाँ पे बाइंग के बारे में ही प्लान करके चलिएगा, क्योंकि गाइस यहाँ पे अगर आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे डाउन साइड में आएगा फिर मैं ऐसे सेल करके चलूंगा तो आपको मौके नहीं मिलेंगे, क्योंकि जगह जगह पर यहाँ पे सपोर्ट है। अगर यहाँ से, अगर यहाँ पर अगर इसका ब्रेकडाउन करेगा चैनल का भी, तो फिर यहाँ पे एक सपोर्ट यहाँ पे है, समथिंग अराउंड कहाँ पे ये रेंज क्या होगी, ये नब्बे हज़ार के आसपास यहाँ पे एक रेंज है। देन अगर यहाँ से ब्रेकडाउन करता है और फिर उसके बाद में कहाँ पे सपोर्ट है, फिर उसके बाद बाद में सपोर्ट है अट्ठासी हज़ार दो सौ एंड सतासी हज़ार छः सौ, यानी कि यहाँ पे पर्टिकुलर एक सपोर्ट जोन क्रिएट है। क्योंकि और मोस्ट जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है ना, वो मोस्ट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट क्या है, वो ये है यहाँ पे, यानी कि अट्ठासी हज़ार दो सौ एंड सतासी हज़ार छः सौ, ये मोस्ट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और अब यहाँ पे जो बात करेंगे किसके बारे में, रेजिस्टेंस के बारे में। रेजिस्टेंस हमारे यहाँ पे जो अगर चार्ट के ऊपर देखोगे, फॉरवर्ड चार्ट के ऊपर, तो यहाँ पे दो रेजिस्टेंस निकल के आ रहे हैं। पहला रेजिस्टेंस क्या है, तिरानवे हज़ार सात सौ, यानी कि nine three seven zero zero. उसके बाद में जो सेकंड जो रेजिस्टेंस है क्या है, चौरानवे हज़ार दो सौ, तीन सौ मान के चलेंगे हम यहाँ पे, चौरानवे हज़ार nine four three zero zero. इस रेजिस्टेंस के ऊपर निकलता है तो फिर आपको यहाँ पे छियानवे हज़ार दो सौ तक फिर ऊपर खड़ा हुआ नजर आएगा। यानी कि यहाँ पे इसके ऊपर देखिए ब्रेकआउट करने का मतलब गाइस ये नहीं है कि यहाँ पे ब्रेकआउट करा, सिंगल कैंडल बनाया और आप एंट्री कर लो, नो।
ब्रेकआउट क्या है, कैंडल उसके ऊपर क्लोज होने दें, नेक्स्ट कैंडल का उसके ऊपर ब्रेकआउट होना चाहिए। यानी कि आपको यहाँ पे समझाना चाहूँगा मैं, जैसे ही यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, then suppose कीजिए यहाँ पे यहाँ ब्रेकआउट हुआ, कैंडल इसके ऊपर निकलनी चाहिए। ये नहीं कि यहाँ पे इसके नीचे ओपन हो रही है फिर वो उसका ब्रेक, फिर ये क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो प्रीवियस जो कैंडल है उसका फिर रेजिस्टेंस क्रिएट करेगी बार बार। यहाँ पे क्या होगा, उसका ब्रेकआउट होना चाहिए नेक्स्ट कैंडल का, तभी यहाँ पे अपसाइड के बारे में प्लान कीजिएगा। और ऊपर में अगर यहाँ पे छियानवे हज़ार दो सौ का लेवल या तीन सौ का लेवल निकालता है ना, तो फिर आपको ऊपर में यानी कि फिर आपको अट्ठानवे हज़ार तक फिर आपको लेवल नजर आएंगे। लेकिन मैं अभी यहाँ आपको एक कन्विक्शन बताऊँ ना, अपना जो फ्रेश ओपिनियन बताऊँ आपको मैं, अगर मैं अपना फ्रेश ओपिनियन बताऊँ ना, तो मुझे भी थोड़ा सा करेक्शन होता हुआ नजर आ रहा है डाउन साइड में, क्योंकि थोड़ा वीकनेस है, क्योंकि यहाँ पे जो ये इवनिंग स्टार बना ना, इसका इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा। और थोड़ा सा करेक्शन क्या है, आपको यहाँ पे स्ट्रेट लाइन के आसपास तक आता हुआ नजर आएगा और यहाँ से ही फिर आपकी बाइंग बनेगी दोबारा से, अगर यहाँ पे इस ट्रेड लाइन का रेस्पेक्ट करता है तो। तो ये था गाइस यहाँ पे सिल्वर का प्रिडिक्शन, और आपको सपोर्ट मैंने बता दिया है, रेजिस्टेंस भी मैंने आपको बता दिया है। अगर यहाँ पे सिल्वर में करेक्शन होता है तो बाइंग करके चलना है, यानी कि ये मत समझिएगा सिल्वर में अगर हज़ार पॉइंट टू गिरावट आ रही है या फिर दो हज़ार पॉइंट टू गिरावट आ रही है तो आप वहाँ पे सेल कर दो, नो, वो करेक्शन मिल रहा है आपको, लुकिंग गुड है कि आपको सिल्वर के अंदर करेक्शन करने को मिल रहा है और यहाँ पे बाइंग का अच्छा आपको अपॉर्चुनिटी देखने को मिल रही है। और यहाँ पे जो आपको मैं बताऊँ ना, चार्ट को थोड़ा क्लोज करके, तो यहाँ पे जो इम्पैक्ट है ना, आपको यहाँ पर ही पेन नजर आ रहा है। बस आपको जो पेन यहाँ पे नजर आ रहा है ना, वो इस जोन के आसपास यहाँ पे नजर आ रहा है, ठीक है ना। अगर यहाँ पे इस रेजिस्टेंस को निकालेगा तो ऊपर में बहुत ही अच्छे लेवल से नजर निकलेंगे, क्योंकि फिर आपको यहाँ पे सिल्वर एक लाख तक भी आपको जाता हुआ नजर आएगा आने वाले, यानी कि क्योंकि आपको पता है कि आने वाले दिनों में फेस्टिवल्स आने वाले हैं, दिवाली का त्यौहार है, और सर्दियों के टाइम में गोल्ड के रेट आपको पता ही है कि जब भी कोई फेस्टिवल होता है तो उससे पहले यहाँ पे आपको मेटल्स के अंदर, सिल्वर के अंदर, गोल्ड के अंदर आपको उछाल आपको देखने को मिलता है, तो उसका भी आपको इम्पैक्ट देखने को मिलेगा यहाँ पे जरूर। तो चलिए गाइस, सब समझते हैं यहाँ पे गोल्ड के बारे में फटाफट से। तो अभी आप समझते हैं गाइस यहाँ पे गोल्ड के बारे में, और ये भी दिसंबर मंथ का कॉन्ट्रैक्ट है, इस कॉन्ट्रैक्ट की नई ओपनिंग हुई है, यानी कि ये भी कॉन्ट्रैक्ट ये चेंज हुआ है, और चेंज होने के साथ साथ इस कॉन्ट्रैक्ट में आपको बहुत सी अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती हैं। आइए आप समझते हैं किस तरह से गोल्ड में आप यहाँ पे प्लान कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं कंपेयरिंग करूँ ना गोल्ड की और सिल्वर की, तो मुझे यहाँ पे गोल्ड काफ़ी अच्छा लग रहा है। मैं आपको सही बताऊँ ना, मुझे गोल्ड काफ़ी अच्छा लग रहा है, और यहाँ तक का मुझे प्लान लग रहा है कि गोल्ड है ना, देखिए अगर यहाँ पे फोर आवर्स के चार्ट पर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट हुआ है, यहाँ पे ट्रेड लाइन का सपोर्ट था लेकिन यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है। लेकिन ब्रेकआउट होने के बाद में यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे जो सपोर्ट मैंने लगाया था ना, यहाँ पर जो मैंने सपोर्ट लगाया था, कहाँ पे था सपोर्ट? पिछहत्तर हज़ार नौ सौ। ये जो सपोर्ट मैंने यहाँ पे लगाया था पिछहत्तर हज़ार नौ सौ, इसको यहाँ पे रेस्पेक्ट दे रहा है और यहाँ पे ये सपोर्ट है। एक्चुअली में यहाँ पे सपोर्ट है जो मैंने यहाँ पे लगाया है, यानी कि पिछहत्तर हज़ार नौ सौ, seven five nine zero zero. इस सपोर्ट के ऊपर यहाँ पे जब तक गोल्ड है तब तक यहाँ पे लुकिंग गुड है, गोल्ड में लुकिंग गुड है। और अप साइड में निकलेगा कहाँ पे निकलेगा तब यहाँ पे गाइस जब ये लेवल निकालेगा। रेजिस्टेंस क्या है देखिए, यहाँ पे जो सॉफ्ट सपोर्ट है वो यहाँ पे सपोर्ट क्या है, पिछहत्तर हज़ार नौ सौ का सॉफ्ट सपोर्ट है। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात कर लेते हैं। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट क्या है, अगर यहाँ पे पिछहत्तर हज़ार नौ सौ का लेवल अगर ब्रेक करता है तो फिर आपको डाउन साइड में नीचे में क्या नज़र आएगा, पिछहत्तर हज़ार तीन सौ, पिछहत्तर हज़ार तीन सौ के लेवल नज़र आएंगे, जो कि लेवल कहाँ पे होंगे, यहाँ पे। और ये लेवल एक मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल है और यहाँ पे नीचे आता है तो आप बाइंग के बारे में प्लान कर सकते हैं। यानी कि गोल्ड में अगर थोड़ा बहुत करेक्शन होता है डाउन साइड के लिए तो आप यहाँ बाइंग का प्लान कर सकते हैं। अगर यहाँ पे सपोर्ट का रेस्पेक्ट नहीं देता है पिछहत्तर हज़ार तीन सौ को, तो फिर आपको यहाँ पे बाइंग जो मिलेगी स्ट्रेट लाइन के पास से बाइंग मिलेगी, जो कि समथिंग कहाँ पे मिलेगी, चौहत्तर हज़ार सात सौ के आसपास। क्यों मिलेगी? क्योंकि अगर यहाँ पे लॉन्ग टाइम में देखोगे ना, अगर आप यहाँ पे फोर आवर्स के चार्ट पे देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा सपोर्ट नज़र आ रहा है, यहाँ पे काफ़ी अच्छा सपोर्ट नज़र आ रहा है ट्रेड लाइन के अकॉर्डिंग, क्योंकि यहाँ पे ट्रेड लाइन के अकॉर्डिंग अच्छा खासा सपोर्ट आ रहा है। और यहाँ पे जो ट्रेड लाइन का सपोर्ट था वो ब्रेक किया है, लेकिन अगर यहाँ पे हम जो मान के चल रहे हैं ना पिछहत्तर हज़ार नौ सौ, अगर यहाँ पे रेस्पेक्ट देता है और यहाँ पे वापस से रिकवरी करता है गोल्ड, और रिकवरी करने के साथ साथ यहाँ पे इन लेवल्स का ब्रेकआउट करता है। लेवल्स क्या है यहाँ पे, अगर यहाँ पे सम, समथिंग यहाँ पे छिहत्तर हज़ार छः सौ फर्स्ट रेजिस्टेंस है यहाँ पे, और जो थोड़ा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस यहाँ पे क्या बना हुआ है छिहत्तर हज़ार आठ सौ, यानी कि seven six eight zero zero. इस रेजिस्टेंस के ऊपर निकलता है अगर गोल्ड, तो यहाँ फिर आपको जो ऊपर साइड में जो टारगेट नजर आएंगे अप साइड में सतहत्तर हज़ार आठ सौ, एंड उसके बाद में आपको यहाँ पे अठहत्तर हज़ार तक भी आपको फिर गोल्ड अप साइड में जाता हुआ नजर आएगा। देखिए गोल्ड में जो कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन चल रहा है ना यहाँ पे, यानी कि जो साइडवे जोन है, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक बॉक्स के अंदर काफ़ी टाइम से साइडवे जोन के अंदर बना हुआ है, साइडवे जोन के अंदर बना हुआ है। और कितनी बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, वन टू थ्री फोर, कितनी बार रेजिस्टेंस फेस किया है। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या है कि ऊपर में यहाँ पे सेलर्स है, यानी कि यहाँ पे सेलर्स क्या है, अपनी पोजीशंस को एक्टिव कर रहा है ऊपर में। और यहाँ पे जब भी यहाँ पे जो ट्रेड लाइन का जो सपोर्ट ब्रेक हुआ है ना, वो तभी यहाँ पे ब्रेक हुआ है गाइस। यहाँ पर जो ट्रेड लाइन का सपोर्ट जो टूटा है वो तभी टूटा है, यहाँ पे, यहाँ पे सेलर्स एक्टिव है। अगर गाइस यहाँ पे पिछहत्तर हज़ार नौ सौ नौ सौ का जो सपोर्ट है इसको ब्रेक करता है तो then आपको यहाँ पे पिछहत्तर हज़ार तीन सौ, पिछहत्तर हज़ार तीन सौ तक के लेवल के लिए आपको जाना चाहिए। और यहाँ पे फिर फ्रेश बाइंग के लिए देखिए बाइंग के जो प्लान होंगे ना यहाँ पे वो किस तरह से होंगे, देन यहाँ पे सपोर्ट बनाए, फिर अप साइड में निकले, या फिर इस ट्रेड लाइन के आसपास आए, फिर यहाँ सपोर्ट बनाए, फिर अप साइड के लिए निकले। तो यहाँ पे बाइंग इसी तरह से बनेगी गोल्ड के अंदर। यहाँ पे अगर आप अन्य अननेसेसरी के तरीके से यहाँ पे अगर यहाँ पे लेवल्स बनाओगे, यानी कि आप यहाँ पे बाइंग करोगे तो फिर आपको ट्रैप करेगा, फिर नीचे लेके आएगा आपको, फिर फंसाएगा फिर गोल्ड आपको। अगर आपको लुकिंग गुड जो बाइंग मिलेगी वो इसी लेवल्स के ऊपर मिलेगी, छिहत्तर हज़ार आठ सौ के ऊपर। फिर यहाँ पे अच्छे खासे मूवमेंट आपको, अच्छे खासे का मतलब फिर आपको यहाँ पे रिकवरी, आपको फिर यहाँ पे क्या मिलेगा, आपको बाई ऑन द डिप मिलेगा बस। यानी कि अगर गोल्ड इस लेवल छिहत्तर हज़ार आठ सौ के ऊपर निकलेगा, फिर यहाँ पे आपको बाई ऑन द डिप मिलेगा। डिप मिला तो बाइंग करे, डिप मिले तो बाइंग करे। यहाँ पे अभी यहाँ पे उस जोन के अंदर फंसा हुआ है गोल्ड, जहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, ओनली फॉर वॉच करना है, वॉच ओनली फॉर आपको यहाँ पे वॉच करना है इस चीज़ को, ठीक है ना गाइस। तो चलिए गाइस, इसी के साथ में जो मैंने आपको लेवल बताए हैं समझ में आए होंगे। आशा करता हूँ कि जो आपको लेवल्स मैंने बताए हैं इन लेवल्स के साथ में यहाँ पे वर्क कीजिएगा और मार्केट के अंदर थोड़ा सूझबूझ के साथ में काम कीजिएगा। अननेसेसरी के तरीके से आप यहाँ पे ट्रेड मत बनाइएगा। मार्केट के अंदर काफ़ी बहुत से लॉसेज होते हैं और वो भी जो लॉसेज होते हैं वो हमारी खुद की कमी से होते हैं गाइस यहाँ पे। यानी कि हमें ये नहीं पता है कि सही तरीके से यहाँ पे एंट्री कहाँ करनी है, एग्जिट कहाँ करना है, सब एसएल हमें कहाँ लगाना है, सपोर्ट क्या लेना है, सपोर्ट कहाँ पे होगा, हम इन, इन चीज़ों को नहीं देखते हैं। यानी कि जब तक आप यहाँ पे चार्ट की स्टडी अच्छे से नहीं करोगे ना, आपको कैंडल्स के बारे में नहीं पता होगा ना कि कैंडल्स क्या बोले। चार्ट सब कुछ बोलता है गाइस। यहाँ पे जो टेक्निकल चार्ट्स है ना, ये सब कुछ बोलता है कि आपको कहाँ पे एग्जिट करना चाहिए, कहाँ पे एसएल लगाना चाहिए, बाइंग कहाँ पे बनेगा, एक्चुअली में जो बाइंग है वो कहाँ पे बनेगा, वो सब कुछ बोलता है। लेकिन हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम यहाँ पे जो ट्रेड बनाते हैं ना, वो बिल्कुल बोलते हैं कि जल्दबाजी में, जल्दबाजी में करते हैं, लेकिन मार्केट में कभी जल्दबाजी में काम नहीं होता है गाइस, ठीक है ना। तो इस चीज़ को गाइस यहाँ पे नोट कीजिएगा। चलिए गाइस, इसी के साथ मैं वीडियो क्लोज करता हूँ। Thank you traders.